Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं प्राइम उत्तर प्रदेश की। बनारस की चर्चित gyanvapimasjid को लेकर सुप्रीमेcourt ने गुरुवार को सुनवाई शुक्रवार तक के लिए स्थगित कर दी है। इसके साथ शीर्ष कोर्ट ने varanasi की निचली कोर्ट को निर्देश दिया है कि वो तब तक इस मामले में सुनवाई ना करे और ना ही कोर्ट आदेश जारी करे। सुप्रीमेcourt ने कहा कि ज्ञानवापी मामले पर वो कल 3 बजे सुनवाई करेगी। सुप्रीमेcourt ने कहा कि तब तक varanasi की सिविल अदालत इस मामले में कोई आदेश ना दे। इससे पहले हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन ने कहा कि वरिष्ठ वकील हरिशंकर जैन अस्वस्थ हैं, इसलिए ज्ञानवापी मामले की कल सुनवाई की जाए। तो ज्ञानवापी परिसर में सर्वे का मामला है, जहां सर्वे तो पूरा हो चुका है, लेकिन सुप्रीमेcourt ने सुनवाई को कल तक के लिए स्थगित कर दिया है। आपको बता दें कि सुप्रीमेcourt में आज सुनवाई होनी थी, लेकिन इसे कल 3 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। सारे साक्ष्य कोर्ट में पेश कर दिए गए हैं, लेकिन अभी इस पर कोई सुनवाई नहीं होगी। सिर्फ इन साक्ष्यों को देखा जाएगा और इसके बाद फैसला कल ही किया जाएगा, क्योंकि सुप्रीमेcourt में कल सुनवाई होगी। कल 3 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। साथ ही साथ निचली अदालत को भी कोई फैसला न करने के आदेश दिए गए हैं। तो सुप्रीमेcourt ने यह बड़ा फैसला लिया है, जहां 3 बजे तक के लिए कल के लिए स्थगित कर दी गई है। आज किसी भी तरह का कोई फैसला नहीं लिया जाएगा, क्योंकि जो वकील है वो अस्वस्थ हो गए हैं, जिस वजह से ये मामला अब कल सुनवाई होगी। इस मामले में सुप्रीमेcourt ने कहा है कि तब तक varanasi की सिविल अदालत भी इस मामले में कोई आदेश ना दे। इससे पहले हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन ने कहा कि वरिष्ठ वकील हरिशंकर जैन अस्वस्थ हैं, इसलिए ज्ञानवापी मामले की कल सुनवाई की जाए। ये कारण है जिस वजह से कल तक के लिए टाल दिया गया है। हालांकि साक्ष्य सारी रिपोर्ट को कोर्ट में पेश कर दिया गया है और सारे साक्ष्य पेश कर दिए गए हैं। और आपको बता दें कि जब ये सुप्रीमेcourt का फैसला आया उस वक्त varanasi की कोर्ट में सारे साक्ष्य पेश करे जा रहे थे, उसकी सुनवाई चल रही थी, लेकिन सुनवाई होगी, संज्ञान लिया जाएगा, लेकिन उसमें कोई फैसला नहीं दिया जाएगा, क्योंकि सुप्रीमेcourt ने फैसला देने से अभी रोक लगा दी है। तो जिस तरह से ज्ञानवापी परिसर में 3 दिन तक सर्वे हुआ, एक एक छोटी बड़ी चीजों की पड़ताल की गई, वीडियोग्राफी की गई, फोटोग्राफी की गई, वहां पे हर एक चीजों को खंगाला गया और साक्ष्य एकत्र करे गए हैं। आपको बता दें कि 12 पन्ने की रिपोर्ट तैयार करी गई है। जिस तरह से चरणबद्ध तरीके से एक एक चीज की जांच करी गई है और उसके आधार पर ही ये 12 पन्ने की रिपोर्ट तैयार करी गई है। इसे आज कोर्ट में पेश किया जा रहा था, लेकिन तभी suprimecourt की तरफ से आदेश आया कि इस सुनवाई को कल के लिए टाल दिया गया है और जो निचली अदालत है वो भी कोई फैसला ना दे। तो दोनों का ही, वो चाहे बनारस कोर्ट हो या फिर जो है suprimecourt हो, दोनों का ही मिला जुला फैसला आएगा इस मामले में कि आखिर क्या करना है। हिंदू पक्ष, मुस्लिम पक्ष दोनों ही अपना फैसला रख रहे हैं और दोनों ही पक्षों की बात सुनी जा रही है। साक्ष्यों के आधार पर भी लगातार बात करी जा रही है और आगे की कार्रवाई करी जा रही है। जो सुनवाई है उसका दौर भी चल रहा है, लेकिन जो आज सुनवाई होनी थी, जो मुख्य सुनवाई थी और जहां सारे साक्ष्य पेश करने थे और उसके बाद जो फैसला आना था उसको लेकर के अब कल फैसला होगा। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं लखनऊ से। विभांशु, जो सुनवाई होनी थी suprimecourt ने उसे कल 3 बजे तक के लिए टाल दिया है। साथ ही साथ साक्ष्य तो आज पेश करे जाएंगे, लेकिन उसमें फैसला कोई नहीं दिया जा सकता है, वो चाहे varanasi कोर्ट की तरफ से हो या फिर suprimecourt की तरफ से हो। तो क्या कुछ जानकारी है, आखिर जो कल फैसला आएगा वो किस आधार पर आएगा, किन किन चीजों को देख के सुनवाई की जाएगी और आज जो साक्ष्य पेश करे गए हैं उसमें क्या क्या चीजें मौजूद हैं?
जी शिखा, आपको बता दें कि gyanvapimasjid में शिवलिंग होने की बात जो कही जा रही है, साथ ही साथ अब मामला कोर्ट में है। इसमें आपको बताएं कि जो साक्ष्य थे, जो भी वीडियो विटनेस थे, साथ ही साथ वीडियो के साथ साथ एवं तमाम दस्तावेज थे, उन्हें आज जो बनारस का निचला कोर्ट था वहां उनको सपुर्द करना था। जो जांच की टीम थी वो वीडियो एविडेंस और जो भी पेपर थे उन्हें निचले अदालत में पेश करना था। वहीं आपको बता दें कि आज जो सुनवाई होनी थी, जिसमें 2 बजे आपको बताएं कि जो भी एविडेंस है वो पेश किए जाएंगे, मगर सुनवाई की अगर बात करें तो सुनवाई कल तक 3 बजे तक टाल दी गई है। और वहीं आपको बताएं कि suprimecourt ने बनारस में जो निचली अदालत है उसमें हस्तक्षेप करते ही और तमाम निर्देश दिए हैं। साथ ही साथ ये माना जा रहा है कि इस जो निर्देश आएंगे वो suprimecourt के द्वारा आएंगे। अब इस पे अभी क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है और ये जुडिशियल मामला है, अभी इस पे बड़ी जानकारी नहीं है और जल्दी इस पे जानकारी मिलेगी। मगर ये साफ है कि कल 3 बजे के बाद माना ये जा रहा है कि इस पे सुनवाई होगी। शिखा, आपको बताएं कि जहां दोनों पक्ष, एक तरफ जहां मुस्लिम पक्ष की तरफ से फुहारा कहा जा रहा है, तो हिंदू पक्ष की तरफ से कहा यह जा रहा है कि ये शिवलिंग है जो कि तोडरमल द्वारा निर्मित किया गया था। तोडरमल द्वारा बनारस में लगभग आपको बताएं कि 1569 के समय में यह लगाया गया था।
जी
तो अब देखने वाली बात ये होगी कि सुनवाई में क्या निकल के आता है। मगर वहीं अगर बात करें तो तमाम 3 दिनों के सर्वे के बाद अगर बात करें तो जो gyanvapimasjid परिषद है उसमें कई चक्रों की सुरक्षा लगा दी गई है। जब तक सुनवाई नहीं होती है तब तक वजू खाने को भी प्रतिबंधित कर दिया गया और वजू का जो स्थान था, नमाज चलती रहेगी, मगर जहां वजू होता था उस जगह को बैरिकेडिंग करके और प्रतिबंधित करके वहां वजू के लिए अभी रोक लगा दी गई। आने वाले सुनवाई के बाद ये जो वजू स्थल है उसे भी खोला जाएगा, वो सुनवाई के रिजल्ट पे डिपेंड करेगा। मगर वहीं अगर बात करें तो बनारस का जो बाबा विश्वनाथ के समीप ज्ञानवापी का गेट है उसको पूर्ण रूप से बंद कर दिया गया है।
जी
जैसे
जी विभांशु, आज 12 बजे 2 बजे दो सुनवाइयां होनी थी, लेकिन दोनों में सुनवाई तो होगी, फैसला नहीं लिया जाएगा। उसके बारे में भी जानकारी चाहेंगे कि कौन कौन से एप्लीकेशन थे जिसके ऊपर सुनवाई होनी थी।
जी शिखा, आपको बता दें कि जो याचिकाकर्ता है इसमें पूरी तरह से जो कोर्ट है वो पूरे संयम के साथ फैसला लेना चाहता है। कहीं ना कहीं अगर देखें तो जल्दबाजी में नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि जो भी एविडेंस है, दोनों पक्ष है, दोनों पक्ष के दोनों पक्षों के लोग, साथ ही साथ एक पक्षकार जो कि पर्यवेक्षक जो कि पूरे मॉडरेटर के तौर पर हर दोनों पहलू को देखेगा और अपना एक रिपोर्ट देगा। तो खासतौर पर हम देखें तो जो सुनवाई थी, जो एक अलग सुनवाई थी, उसमें साफ तौर पर यह कहा गया था कि जो नंदी महाराज हैं उनके समीप जो गेट है उस गेट की ऊपरी परत को उतार कर और जो प्राचीन समय का गेट है उसको भी वीडियोग्राफी की जाए और जिस तत्व से बनाया गया है उसकी भी जांच की जाए, जिससे ये साफ हो पाए कि क्या वाकई में जो gyanvapimasjid है वो क्या पहले मंदिर हुआ करता था, क्या वो गौरी श्रृंगार का मंदिर हुआ करता था या फिर वो मस्जिद था।
जी
जी शिखा।
जी जी बिल्कुल। और ये भी कहा जा रहा है कि हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन जो कि वरिष्ठ वकील हैं, उनकी हालत जो है ठीक नहीं है, उनका स्वास्थ्य अस्वस्थ बताया जा रहा है, इस वजह से ही आज की सुनवाई को टाल दिया गया है। तो क्या लगता है कल वो स्वस्थ होकर जब लौटेंगे तो समय पे कार्रवाई शुरू होगी?
जी शिखा, आपको बता दें कि जो हिंदू पक्ष के वकील हैं विष्णु जैन, उनका अभी हाल ही में तबीयत खराब हो गया, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में दाखिला कराया गया है और उनके जो सहयोगी हैं, उनके टीम के मेंबर, उनको पूरी चार्ज दी गई है, उनके पूरे दस्तावेज दिए गए हैं कि आप किस तरह से अपने दलील को पेश करेंगे।
जी
और माना ये जा रहा है कि अगर विष्णु जैन का स्वास्थ्य सही रहा तो वो जरूर कोर्ट के जो कार्रवाई है उसमें मौजूद रहेंगे और पक्ष रखते हुए नहीं रहेंगे, मगर उनके टीम के सभी सदस्य जो भी उनके द्वारा रिसर्च किया गया है, दलील दी गई है, उसे बेहद अच्छे तरीके से समझते और जानते हैं, तो उनकी तरफ से कोई चूक नहीं होगी। मगर जो विष्णु जैन है उनकी मौजूदगी उनके स्वास्थ्य पर निर्भर करेगा। अगर वो स्वास्थ्य उनका सही रहा तो वो जरूर मौजूद रहेंगे। वहीं आपको बताएं कि मुस्लिम पक्ष का ये भी कहना है कि आप पहले उन सभी पहलुओं को खंगाल के जो रिपोर्ट दी गई है उसमें पूरी तरह से जो उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि शिवलिंग नहीं बल्कि ये फव्वारा है, तो वहीं हिंदू पक्ष की तरफ से उसका उल्टा जवाब देते हुए कहा गया कि अगर फुहारा है तो चला के दिखाओ।
जी जी
और साथ ही साथ आपको बताएं कि जो ASI है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, उसकी तरफ से हर एक पहलू का जांच किया गया है जो इस मामले में पूरी तरह से जरूरत थी।
बिल्कुल
जी शिखा।
जी विभांशु, बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु मणि त्रिपाठी जुड़े थे लखनऊ से। तो suprimecourt ने कल तक के लिए सुनवाई को टाल दिया है और अब कल 3 बजे सुनवाई होगी और आगे किन किन चीजों पर फैसला लिया जाएगा ये कल 3 बजे पता चलेगा। gyanvapimasjid में शिवलिंग नुमा पत्थर निकलने के बाद देश भर में राजनीति गर्मा गई है। पत्थर मिलने के बाद हिंदू धर्म के लोगों का कहना है कि मस्जिद में मिला पत्थर शिवलिंग है। वहीं मुस्लिम समुदाय ने उस पत्थर को फव्वारा होने का दावा किया है। वहीं इस मामले पर जिला मुफ्ती और अमुबी के पूर्व प्रोफेसर जाहिद अली खान का बड़ा बयान सामने आया है। जाहिद अली का कहना है कि gyanvapimasjid से पहले वहां मंदिर था।
लेकिन उसका जो ये हिस्सा, एक रानी जब गायब पाई गई तो राजाओं ने शिकायत की कि हमारी एक रानी गायब हो गई है, लिहाजा उसको तलाश किया गया तो मालूम हुआ कि एक रानी कहीं हिंदू राजाओं ने कहा कि ये तो जगह अपवित्र हो गई है, लिहाजा इसको ढा दिया जाए, और वो उन लोगों ने अपनी मर्जी से ढा दिया। और फिर उसके बाद उन्हीं लोगों ने दस्तखत करके और उनको एक फरमान लिखा, जिसका फरमान आर्काइव में सुना मौजूद है, और औरंगजेब ने उसको फिर बड़ी मुश्किल से माना और उसके तहत उस हिस्से को मस्जिद बना दिया गया। बाकी मंदिर इसी तरह रहा, जो पवित्र था वो बरकरार रहा, जो अपवित्र था वो बाकी रखा गया। और
समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान को suprimecourt से बड़ी राहत मिली है। suprimecourt ने आजम खान को अंतरिम जमानत दे दी है। कोर्ट ने कहा कि लंबित मामलों में निचली अदालत से नियमित जमानत ले। नियमित जमानत मिलने तक अंतरिम जमानत जारी रहेगी। suprimecourt ने आजम खान को 2 हफ्ते के भीतर संबंधित अदालत के समक्ष नियमित जमानत के लिए आवेदन करने की स्वतंत्रता दी है। कोर्ट का कहना है कि समक्ष अदालत द्वारा नियमित जमानत का फैसला होने तक अंतरिम जमानत जारी रहेगी। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने आजम खान को अंतरिम जमानत दे दी है। ये जमानत 89वें मामले में दी गई है। इससे पहले आजम खान को 88 मामलों में जमानत मिल चुकी है। देश में ईंधन के मोर्चे पर लगातार महंगाई का करंट लग रहा है और आज एक बार फिर गैस सिलेंडर के दामों में बढ़ोतरी हुई है। अब पूरे देश में घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम 1000 रुपए के पार हो गए हैं। आज घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम में 3 रुपए 50 पैसे की बढ़ोतरी हुई है। वहीं कमर्शियल गैस सिलेंडर 8 रुपए महंगा हो गया है। देश में इससे पहले 7 मई 2022 को भी घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में इजाफा हुआ था और उस समय 50 रुपए प्रति सिलेंडर की भारी भरकम बढ़ोतरी हुई थी। इसके साथ ही मई महीने में 2 बार घरेलू गैस सिलेंडर के दाम में बढ़ोतरी की जा चुकी है। वहीं आज कमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम भी 8 रुपए महंगे हो चुके हैं। देश में कोरोना का कहर जारी है। पिछले 24 घंटे में कुल 2364 नए कोरोना मामले सामने आए हैं। वहीं 10 मरीजों की कोरोना से मौत भी हुई है, जिसके बाद कोरोना के कुल एक्टिव मामलों की संख्या 15,419 तक पहुंच चुकी है। वहीं अब तक 4,31,29,563 लोग संक्रमित हो चुके हैं। वहीं मौतों का आंकड़ा 5,24,303 हो चुका है। खबर आगरा से है, जहां यूपी पुलिस बोर्ड भर्ती मामले का संज्ञान लेते हुए आगरा के थाना शाहगंज में 7 लोगों के खिलाफ शिकायत करते हुए 4 लोगों को जेल भेजा गया है। इस दौरान बताया गया कि परीक्षा के गाजियाबाद, अलीगंज, आगरा और आगरा में 3 ये केंद्र बनाए गए थे और इस परीक्षा के दौरान 4 परीक्षार्थियों ने बेहद हैरान करते हुए एक एक सेकंड में एक एक प्रश्न हल किए हैं। कुछ अभ्यर्थियों के नकल और कंप्यूटर डिवाइस का प्रयोग करने का भी प्रयोग कर प्रश्नों को हल करने की आशंका जताई गई है। साथ ही पुलिस द्वारा ये कार्रवाई की गई है।
उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड ने जांच करके एक रिपोर्ट हमें दी। उस रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने यहाँ मुकदमा पंजीकृत किया और ये मुकदमा थाना शाहगंज में पंजीकृत हुआ है, जिसका मुकदमा संख्या है 222/2022 और धारा अंतर्गत 420, 120 बी भादवी और 6/10 उत्तर प्रदेश सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम एवं 66 IT act. इसमें 7 लोग मुलजिम बनाए गए हैं, जिसमें 4 वो परीक्षार्थी हैं जिन्होंने परीक्षा में दुराचार किया है और साथ में वो 3 केंद्र जहां ये
एक एक आंसर हल करा गया है, जिसके बाद 4 परीक्षार्थियों को गिरफ्तार किया गया है। आपको बता दें कि नकल की बात सामने आ रही है, जिसके बाद ये एक्शन लिया गया है। ये खबर आगरा से बताई जा रही है, जहां यूपी पुलिस बोर्ड भर्ती मामले में संज्ञान लेते हुए आगरा के थाना शाहगंज में 7 लोगों के खिलाफ एक्शन करते हुए 4 लोगों को जेल भेज दिया गया है।
और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता जिशान अहमद जुड़ चुके हैं आगरा से। जिशान, अब पूरा मामला क्या बताया जा रहा है, पुलिस को नकल की भनक कैसे लगी?
तो मैं आपको बता दूं, यूपी पुलिस बोर्ड भर्ती मामले में आगरा के थाना सागन क्षेत्र में मुकदमा पंजीकृत किया गया था। 7 लोगों के खिलाफ मुकदमा पंजीकृत किया गया है, जिसमें से 4 लोगों को कल पुलिस ने जेल भेजा है और कड़ी कार्रवाई कर कर उनको जेल भेजा गया है और बाकियों की तलाश है। यूपी पुलिस बोर्ड के द्वारा जांच करके आगरा पुलिस ने संज्ञान लेते हुए 4 लोगों को जेल भेजा है। इसमें पूरे मामले में उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने भी आगरा पहुंचे थे और उन्होंने आगरा के आला अधिकारियों से एक बैठक की थी और बैठक में उन्होंने सख्त निर्देश दिए थे कि जो भी इस मामले में सम्मिलित होगा उसको बख्शा नहीं जाएगा, सख्त निर्देश दिए गए थे।
जी, अगर परीक्षा केंद्रों की बात करें तो कहां कहां पे परीक्षा केंद्र बनाए गए थे?
जी बिल्कुल, आगरा में कई जगह पर परीक्षा केंद्र बनाए गए थे, जिसमें कि आगरा कॉलेज और भी अन्य कॉलेज थे जहां पर परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। लेकिन ये प्रश्न उठता है पेपर लीक होने का। अभी हाल ही में कुछ दिन पहले आगरा कॉलेज से भी पेपर लीक हुआ था, उससे पहले भी कहीं ना कहीं देखा जा रहा है सरकार के ऊपर प्रश्न चिन्ह लग रहे हैं।
जी, अगर बात करी जाए नकल की तो किन माध्यमों से नकल की बात करी जा रही है? क्या नकल की कोई चिट लेकर गए थे, कंप्यूटर डिवाइस यूज करने की बात करी जा रही है, क्या कोई साक्ष्य मिले हैं?
जी बिल्कुल, साक्ष्य मिले हैं। कंप्यूटर डिवाइस लेकर गए थे, उनके पास एक कंप्यूटर डिवाइस थी जिसकी जानकारी मिली। उसके बाद से ही पूरे आगरा ही नहीं प्रदेश भर में हड़कंप सा मच गया है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता जिशान जुड़े थे आगरा से। बदायूं के बिसौली नगर पालिका प्रशासन की ओर से मुख्य बाजार में अतिक्रमण के खिलाफ अभियान चलाया गया, जिससे अतिक्रमणकारियों में हड़कंप मच गया है और अपनी दुकान को हटाते हुए नजर आए। बता दें कि बिसौली नगर पालिका अधिशासी अधिकारी के निर्देश में अभियान चलाया गया। साथ ही चेतावनी दी गई कि अगर दोबारा से कोई दुकानदार अतिक्रमण करता है तो नगर पालिका की ओर से संबंधित व्यवसायी के विरुद्ध कठोर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। खबर हमीरपुर से है, जहां क्षेत्र के चिकासी में चकबंदी विभाग द्वारा की गई अनियमितता और अवैधानिकता को लेकर साथ ही पीड़ितों को प्रत्यावेदन किए जाने से नाराज ग्रामीणों ने जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपकर चकबंदी एसीओ का ट्रांसफर करवाने की मांग की है। उन्होंने आरोप लगाते हुए बताया कि एसीओ की तरफ से गांव के लोगों के बीच पार्टीबंदी करवा दी गई है। फोरलेन किनारे गांव सभा और सरकारी भूमि पर कई लोगों को दुकानों के साथ साथ मकान बनवा दिए गए हैं, जिससे सरकार को लाखों रुपए की क्षति पहुंची है।
हम जनपद में ही आए थे, जिला हमीरपुर में जिला अधिकारी से अपना विज्ञापन देने और अपनी मांगे रखने। हम लोगों की ये समस्याएं हैं कि जो ग्राम चिकासी में चकबंदी हुई है, उस चकबंदी में बहुत सारी अनियमितताएं हुई हैं।
ज़्यादा झूल नहीं घाली जाते न चेहरा दिखाओ जाते। तुम तो बूढ़ी हो।
उन अनियमितताओं के सुधारीकरण हेतु हम लोगों का मामला कोर्ट में, हाई कोर्ट में दर्ज है।
पंचायत घर में तो इनसे कह लो।
वहाँ से जो निस्तारण होगा उसे हम लोग स्वीकार करेंगे।
माननीय जिलाधिकारी महोदय हमीरपुर से जो है कि ज्ञापन देने आए हैं, क्योंकि हमारे यहाँ चकबंदी में भारी अनियमितताएँ हुई हैं। जिन लोगों के 2 बीघा के चक हैं उनको 28 बीघा का बना दिया गया। इसी बाबत हम लोगों का हाई कोर्ट में मुकदमा चल रहा है। हाई कोर्ट के निर्देश अनुसार माननीय चकबंदी अधिकारी वगैरह को ये निर्देशित किया गया है कि पुनः।
गोरखपुर दौरे पर पहुंचे मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा ने समीक्षा बैठक की। वहीं एम्स गोरखपुर में समीक्षा बैठक की गई, जहां एम्स में इलाज की सुविधा के बारे में एम्स के ईडी से जानकारी ली। साथ ही जेई एईएस के तैयारियों के बारे में जानकारी ली। बता दें कि समीक्षा बैठक के दौरान एम्स गोरखपुर की ईडी, सीएमओ, कमिश्नर, डीएम समेत संबंधित अधिकारी भी मौजूद रहे। बिजनौर में एक डॉक्टर को ट्रैफिक कांस्टेबल से उलझना भारी पड़ गया, जहां डॉक्टर का ट्रैफिक कांस्टेबल से उलझते हुए एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें डॉक्टर ट्रैफिक कांस्टेबल से उलझते हुए दिखाई दे रहा है और वायरल वीडियो में वो उसे धमकाते हुए भी देखा जा सकता है। ट्रैफिक कांस्टेबल मोहित चौहान ने डॉक्टर के खिलाफ थाना चांदपुर पर मुकदमा दर्ज कराया है। बता दें कि मामला बिजनौर के चांदपुर थाना क्षेत्र का है।
सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें थाना चांदपुर में हेड कांस्टेबल मोहित, जो ट्रैफिक के हेड हैं, इनके द्वारा सीट बेल्ट का चालान किए जाने पर, मोबाइल फ़ोन पर बात करने पर चालान किए जाने पर एक व्यक्ति द्वारा अशोभनीय हरकत किया गया, गाली गलौज किया गया, जान से मारने की धमकी दी गई और सड़क पर हंगामा खड़ा किया गया। थाना चांदपुर पर इस संबंध में 353, 332, 504, 506 IPC में अभियोग पंजीकृत किया गया है। इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए
गाजियाबाद के लोनी थाना क्षेत्र में एक मासूम बच्चे के साथ दो युवकों के द्वारा कुकर्म किए जाने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। पीड़ित बच्चे की उम्र महज 6 साल है और आरोपी युवक उसे स्विमिंग पूल में नहाने के बहाने अपने साथ लेकर गए थे। वहीं बच्चे के परिवार का आरोप है कि बच्चे को स्विमिंग पूल में नहाने के बहाने ले जाकर खाली पड़े खेत में ले जाकर बच्चे के साथ कुकर्म की घटना को अंजाम दिया गया है। बच्चे को रोता देखकर वहां से गुजर रहे किसी शख्स ने स्थानीय पुलिस को इसकी सूचना दी, जिसके बाद पुलिस ने बच्चे के परिवार को सूचना दी। पीड़ित बच्चे का मेडिकल भी कराया गया है। घटना के आरोपी बच्चे के पड़ोस में ही रहने वाले लड़के बताए जा रहे हैं। वहीं पुलिस ने आरोपियों को हिरासत में लेकर मामले की पूछताछ शुरू कर दी है।
को ले गए 11 बजे दो लड़के। मेरा बेटा मिल नहीं पाया, मैं परेशान थी बहुत। फिर क्या नाम, मेरे बेटे को ले गए इधर खेतों में, जंगल की तरफ, टंकी की तरफ।
कहाँ ले गए आपके बेटे को?
वहाँ जाके उन लोगों ने बुरा काम करा।
कितने लोग थे वे?
दो।
फिर क्या हुआ?
फिर मेरा बेटा नहीं मिल पाया तो पुलिस वाले को मिला होगा, उन्होंने फ़ोन वोन किया, वो आए घर पर। जब मेरा बेटा वो यहाँ पर था।
कैसी कंडीशन है उसकी अब?
कंडीशन तो थोड़ी नॉर्मल।
लखीमपुर खीरी में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी के भतीजे अचिन मिश्रा की सड़क हादसे में मौत हो गई। आपको बता दें कि अचिन अपने पैतृक गांव बनवीरपुर से लखीमपुर वापस जा रहे थे, तभी रास्ते में उसके सिर पर पेड़ गिर गया और मौके पर ही अचिन की मौत हो गई। वहीं इस पूरे मामले की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतक अचिन के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। ईमानदारी आज भी जीवित है, इसकी मिसाल मैनपुरी में कांस्टेबल के पद पर तैनात सुशील कुमार ने पेश की। मूल रूप से आगरा के रहने वाले सुशील कुमार मैनपुरी पुलिस लाइन में तैनात हैं। वो हिमाचल प्रदेश में काली माता के दर्शन करने गए हुए थे। माता के दर्शन के दौरान ही सुशील कुमार को आभूषणों और रुपयों से भरा एक बैग मिला। सुशील कुमार ने ईमानदारी दिखाते हुए बैग को उसके मालिक तक पहुंचाने की ठान ली। इस दौरान उन्हें पता चला कि bag retired colonel Rajkumar Sharma का है। सुशील ने वर्दी का फर्ज अदा करते हुए रिटायर्ड कर्नल राजकुमार शर्मा से संपर्क करने के बाद पठानकोट रेलवे स्टेशन पर उनका बैग सही सलामत उनको सौंप दिया। पुलिसकर्मी सुशील कुमार की ईमानदारी को देखते हुए रिटायर्ड कर्नल राजकुमार शर्मा ने मेल के माध्यम से मैनपुरी पुलिस को पत्र भेजकर सुशील कुमार की प्रशंसा की।
तब भी वहाँ कुछ नहीं हुआ। तब मैंने पर्स खोल के देखा तो उसके अंदर जो है तो एक छोटा ज्वेलरी का पर्स था, जिसके अंदर 3 डायमंड रिंग अलग से रखी हुई थी, डायमंड वाली।
जी। जी।
वो ज्वेलरी वाले शॉप को मैंने कांटेक्ट किया जो कि दिल्ली पश्चिमी से बोल रहे थे।
जी।
उनसे संपर्क साधा तो उन्होंने कोई मदद की नहीं शुरुआत में, उन्होंने सोचा कि कोई फ्रॉड होगा।
जी।
इसमें मुझे पूरा दिन निकल गया, पूरा रात निकला एक दिन। नेक्स्ट डे जब ज़्यादा हेल्प मैंने उन्हें बताया, सर प्लीज़ एक बार मेरी बात सुन लीजिए, तो उन्होंने कहा ठीक है जल्दी जल्दी बोलिए, बहुत बड़ा शॉप है मेरा, कोई छोटा मोटा नहीं है।
सिद्धार्थनगर के करडोरा ग्रांट के इस्लाम नगर में 14 मई को पुलिस की दबिश के दौरान एक महिला की मौत का मामला सामने आया है, जो कि अब तूल पकड़ता जा रहा है। वहीं इस मामले को लेकर सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव मृतका के परिजनों से मिलने इस्लाम नगर पहुंचे और परिजनों से घटना की जानकारी ली। वहीं इस दौरान पीड़ित परिवार ने अपनी बात अखिलेश यादव से कही और अखिलेश यादव ने भी परिजनों को हर संभव मदद का भरोसा दिलाया। जिसके बाद मीडिया से बातचीत करते हुए अखिलेश यादव ने कहा कि ये घटना बहुत दुखद है और जिस पुलिस पर जनता भरोसा करती है वो वही पुलिस लोगों की जान ले रही है।
इस घटना की जितनी निंदा की जाए वो कम है।
जिस पुलिस पर हमें भरोसा इस बात का है कि पुलिस हमें सुरक्षा देगी और समय आने पर अगर कोई परेशानी होगी तो हम न्याय के लिए मांग करेंगे, लेकिन अगर वही पुलिस जान लेने लगे, और यूपी की पुलिस जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, पता नहीं क्या हो गया है। अभी कुछ दिन पहले मैं ललितपुर गया, वहां के दरोगा पर आरोप इस बात का था कि उसने एक बेटी के साथ बलात्कार किया, थाने में बलात्कार हो गया इस सरकार में। अभी चंदौली में मैं गया और चंदौली में इस बात को लेकर के घर पे छापा मारा कि जो जिला बदर है वो भी झूठे।
प्राइम उत्तर प्रदेश में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।